हेलो हेलो, सभी लाइव आ जाइए भाई जल्दी फटाफट से। आवाज़ आ रही है सभी को? जल्दी फटाफट से लाइव आ जाइए। आवाज़ आ रही है भाई? आवाज़ जी। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून भाई सभी को। चलिए भाई, सभी का हार्दिक अभिनंदन आपके एप्लीकेशन में, सुस्वागतम। और स्टार्ट करते हैं वहीं से जहां से हमने कल लास्ट किया था। और जैसा कि मुझे ध्यान है कि हमने जो लास्ट किया था अपना ला-, अपना टॉपिक विद्युत चुंबकीय तरंगें चली हुई थी, और उसमें मैंने आपको सारा कॉन्सेप्ट करा दिया था और केवल इसके हमको उपयोग पढ़ने थे कि इन तरंगों के किस किस तरंग के क्या-क्या उपयोग हैं। ठीक है, तो आज वही करने वाले हैं हम। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी किए, जल्दी फटाफट से आ जाइए। Good afternoon to all of you, good afternoon. देखिए, विद्युत चुंबकीय तरंगों में मैंने सबसे पहला आपको बताया था रेडियो वेव्स, रेडियो वेव्स, ठीक है, रेडियो तरंगें, ठीक है जी, रेडियो तरंगें, सभी को लिख लीजिए, रेडियो तरंगें, ठीक है। इसके लिखो यूजेस, जल्दी फटाफट से इसके यूजेस लिखिए, रेडियो तरंगों के यूजेस लिखिए, इसके क्या यूज हैं, तो नहीं, इसके यूजेस क्या हैं, देखिए इसके उपयोग लिखिए फटाफट से। देखो इसके उपयोग जो है रेडियो में, आप खूब सुनते हैं इसको, सिग्नल्स जो होते हैं रेडियो में, रेडियो, टीवी, डीटीएच, कहने का मतलब ये है हमारा जो भी हमारा दूरसंचार है, दूर संचार में, ठीक है, जो टेलीकास्टिंग होता है हमारा, इसमें जो इस्तेमाल करते हैं हम वो रेडियो वेव्स का ही करते हैं, इन तरंगों करते हैं। एग्जाम पूछ लेता है कि बताइए जो टीवी है हमारे, ठीक है, टीवी सिग्नल्स वगैरह जो हैं, इसमें किसका यूज़ किया जाता है, किन तरंगों का, तो आप ध्यान रखना रेडियो वेव्स का यूज़ किया जाता है। डीटीएच में दूर, मतलब जितना भी दूर संचार का जो प्रोसेस है ना, इसी में सब, इसी में किसका यूज़ करते हैं हम, इसमें यूज़ करते हैं, ध्यान रखना हमेशा रेडियो वेव्स का। सेकंड लिखेंगे सभी जल्दी फटाफट से, सेकंड, सेकंड लिखिए। सेकंड लिखवा दो ना मैं आपको माइक्रोवेव, माइक्रोवेव्स, सूक्ष्म तरंगें, सूक्ष्म तरंगें। देखो माइक्रोवेव का यूज़ क्या करते हैं हम, ध्यान देना भाई, इसके यूजेस लिखेंगे जल्दी फटाफट से सभी। उपयोग, इसके उपयोग डाल दीजिए भाई। एक तो जो माइक्रो, आ, माइक्रोवेव ओवन होता है ना, जिसमें खाना गर्म करते हैं, माइक्रोवेव ओवन जो होता है हमारा, उसमें यूज़ करते हैं, ठीक है, जिसमें हम खाना, खाना को गर्म करते हैं ना, जो ठंडा खाना होता है उसको जो गर्म करते हैं, खाना गर्म करने में इसको यूज़ करते हैं। इसका मुख्य का, मुख्य तो काम यही है माइक्रोवेव का तो, ठीक है। इसमें क्या काम करते हैं हम, जो खाना होता है ना उसको हम क्या करते हैं, गर्म करते हैं, ठीक है। साथ ही साथ जो हमारे मोबाइल वाईफाई है ना, मोबाइल वाईफाई, ठीक है, मोबाइल जो वाईफाई है, ध्यान होगा आपको, मोबाइल वाईफाई, साथ ही साथ आपने देखा होगा ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं या ब्लूटूथ, ठीक है, ब्लूटूथ का, ब्लूटूथ आप कनेक्ट करते हैं तो ब्लूटूथ, ठीक है जी, ब्लूटूथ कवर करते हैं आप। Then सही कर लेना spelling, B L U E T double O T H, ठीक है। वाईफाई है, ब्लूटूथ है आपका, माइक्रोवेव खाना पकाने, खाना पकाने में नहीं, सॉरी, खाने को पके हुए खाने को गर्म करने में, देखा होगा आपने माइक्रोवेव घर में लगे होते हैं खाने को गर्म करने के लिए, ठीक है। तो ये यूजेस हैं आपके किसके, सूक्ष्म तरंगों के, यानी माइक्रोवेव्स के। नोट कर लीजिए जल्दी फटाफट से, सभी हैंड टू हैंड नोट करते चलिए। हम तीसरा चलते हैं अवरक्त, जिन्हें कहते हैं हम इंफ्रारेड। थर्ड इंफ्रारेड, इंफ्रारेड वेव्स, अवरक्त तरंगें, अवरक्त तरंगें। देखो अवरक्त तरंगें क्या होती है, इंफ्रारेड वेव्स का यूज़ क्या है, मैंने कल बता दिया था ये वेव्स होती क्या, वो तो मैंने आप समझा दिया था खूब अच्छे से आपको कल। आज केवल हम इसके यूज़ की बात कर रहे हैं कि अवरक्त तरंगों का यूज़ क्या है, मतलब ये किस तरीके से काम करती हैं, ठीक है। जो अवरक्त तरंगें जो हैं इनका हमारे दैनिक जीवन में क्या उपयोग है, हम इनको किस किस रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो किस में कर सकते हैं आप देखिए, फटाफट से बताता हूं मैं आपको। जो अवरक्त तरंगें हैं, आपने देखा होगा जब आप टीवी चलाते हैं तो टीवी में आपने देखा होगा एक रिमोट का इस्तेमाल करते हैं आप। टीवी चलाते समय आप रिमोट का इस्तेमाल करते हैं, तो रिमोट में जब आप इस्तेमाल करते हैं, रिमोट का इस्तेमाल करते हैं, दूर से ही देखते हैं आप चैनल को चेंज करना, वॉल्यूम को बढ़ाना, वॉल्यूम को कम करना, वो किसके द्वारा होता है। तो टीवी रिमोट में ध्यान रखना आप, टीवी रिमोट में ध्यान रखना अवरक्त तरंगें यानी कि अवरक्त जो इंफ्रारेड वेव्स हैं इन्हीं का इस्तेमाल करते हैं। ध्यान रखना टीवी, टीवी जो रिमोट होता है इसमें, ठीक है, टीवी रिमोट में जो काम करता है वो आपका अवरक्त तरंगें ही काम करती हैं। जो रिमोट है ना आपका, उसमें कौन सी तरंग काम करती हैं, अवरक्त तरंगें, इंफ्रारेड वेव्स ही काम करती हैं, ध्यान रखना, ठीक है। इन चीज़ों का ध्यान रखना, एक एक चीज़ का ध्यान रखना जो आपको लिखवाया जा रहा है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। ये बातें इसलिए बताई जा रही हैं, समझाई जा रही हैं कि यहाँ से प्रश्न बनते हैं। पीछे कई एग्जाम्स आप, आप पिछले एग्जाम्स के क्वेश्चन, क्वेश्चन उठाकर देख लीजिए, पेपर उठाकर देख लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन बने हुए हैं। इसका और भी यूज़ लिख सकते हैं आप इसके, तो इसमें देखो सैटेलाइट के लिए भी यूज़ करते हैं हम इसका, सैटेलाइट लिख लो उपग्रह में, ठीक है, इसका सैटेलाइट में यूज़ करते हैं। रेडियो वेव्स का जो यूज़ करते हैं ना, वो सैटेलाइट में भी यूज़ जो करते हैं वो किसका करते हैं, लिख लेना भाई सभी, सैटेलाइट में भी किसका यूज़ करते हैं, रेडियो वेव्स का ही करते हैं, हम्म, रेडियो वेव्स का ही करते हैं। नोट कर लो फटाफट से भाई सभी, आराम से नोट करो तसल्ली से, कोई जल्दबाजी नहीं है, जल्दी फटाफट से नोट कीजिए। स्पीड हो गया भाई। देखो यहाँ से एक बात तो लिख लीजिए, जो रेडियो वेव्स है ना, रेडियो वेव्स, जो रेडियो वेव्स हैं, रेडियो वेव्स, देखो इनकी जो खोज की थी, किसने बताया कि हमारे विद्युत चुंबकीय तरंगों के अंदर रेडियो वेव्स भी हैं, तो ये बताया था हर्ट्ज ने। किसने बताया था? हर्ट्ज। ध्यान रखना, हर्ट्ज। हर्ट्ज के बारे में और क्या जानते हैं आप? हर्ट्ज के बारे में आप ये भी जानते हैं कि ये जो है आवृत्ति का मात्रक है, बिल्कुल हाँ, हर्ट्ज ने इसकी खोज की थी, ध्यान रखना, ठीक है। और हर्ट्ज के बारे में आप क्या जानते हैं कि ये एक किसका मात्रक है? आवृत्ति का मात्रक है। इसके बाद क्या है, नेक्स्ट क्या है आपका? नेक्स्ट है सूक्ष्म तरंगें, माइक्रोवेव्स, ठीक है, माइक्रोवेव्स, इसकी जो खोज की थी, शायद ध्यान हो आप तो आपको कि जगदीश चंद्र बोस, जगदीश चंद्र बोस यानी कि जे सी बोस, ये जो खोज की थी हमारे भारतीय ही वैज्ञानिक, भारतीय ही ये वैज्ञानिक हैं। और यदि ओवरऑल हम यदि बात करें इंटरनेशनल लेवल की, इंडिया से बाहर, तो वो थी आपकी मार्कोनी, ठीक है। मार्कोनी जो थी वो विदेशी थी, और यदि भारतीय की बात करें तो जेसी बॉस। मार्कोनी विदेशी, ठीक है, मार्कोनी विदेशी थी। और यदि अपने देश की बात करें, भारतीय की बात करें, तो क्या थे? जगदीश चंद्र बोस, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में नाम यही है, हिंदी में लिखना, इंग्लिश में लिखना चाहो यही है, इंग्लिश में भी नाम इसका यही है, मार्कोनी ही है, ठीक है। यदि बात करें हम इंफ्रारेड की, तो इनका जो अस्तित्व आया सामने, कौन लेके आया, किसने बताया कि अवरक्त किरणें भी कोई किरणें हैं, ठीक है, अवरक्त तरंगें भी कोई तरंगें हैं, किसने बताया? तो ये बताया आपके विलियम हर्शल ने। विलियम हर्शल, ध्यान रखना भाई, नोट कर लो सभी, विलियम हर्शल, विलियम हर्शल ने बताया। विलियम हर्शल ने ही खोज की हमारे इन तरंगों की, जो कि आपकी इंफ्रारेड वेव से हैं। टीवी रिमोट में इसका यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। यहाँ तक नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं, इससे अगले की बात करते हैं। हो गया भाई नोट सभी का, चले आगे, आज्ञा हो तो। हम्म, यदि आपकी आज्ञा हो तो आगे चलें। हो गया, हो गया सभी का नोट। चलिए भाई, चलिए जी आगे चलते हैं और नंबर फोर की बात करते हैं। देखिए जी, ध्यान देंगे, नंबर फोर लिखेंगे दृश्य, दृश्य तरंगें, विजिबल वेव्स, ठीक है। आप खूब जानते हैं जो विबग्योर है हमारा, विबग्योर से बना है ये। इसका यूज़ क्या है? यूज़ तो एक तो देखने में भाई हमको दिख, इन्हीं तरंगों की वजह से हमको दिखाई देता है। सबसे पहली बात आपसे कहने लगे कि किन तरंगों के माध्यम से हम किस चीज़ को देख पाते हैं, ठीक है। तो एक तो हम देखने, देखने का कारण जो है वो हमारी यही, यही तरंगें हैं, विजिबल वेव्स ही हैं जिससे हम देख पा रहे हैं। ठीक है, सबसे मुख्य कारण तो यही है। और दूसरा जो काम इसका ये है भाई, जो आपके प्लांट्स हैं ना, प्लांट्स शायद मैंने कल ही बताया था, जो प्लांट्स हैं हमारा, जितने भी हमारे पेड़ पौधे हैं, इनमें एक क्रिया होती है प्रकाश संश्लेषण की, होती है ना, फोटोसिंथेसिस होती है ना। फोटोसिंथेसिस एक प्रोसेस होता है जिसमें पेड़ पौधे सूर्य की उपस्थिति में क्या करते हैं, क्या करते हैं बताइए, CO2 को एब्जॉर्ब करके जल और CO2 को की क्रिया के द्वारा ये अपना खाना बनाते हैं। किसकी उपस्थिति में? सूर्य की उपस्थिति में। ठीक है, तो ये इसमें क्या है, इन्हीं लाइट का इस्तेमाल करता है, जो विजिबल वेव्स है ना हमारी, इन्हीं का इस्तेमाल होता है इसमें प्रकाश संश्लेषण क्रिया में। ठीक है, तो इसके दो यूजेस हैं, ध्यान रखना। एक बात और बता दूं, यदि मैं इसके, यदि मैं इसकी ये बात करूं कि भाई इनका अस्तित्व कौन लेकर आया, मतलब इनका जो, जो खोज है, इनका नाम विद्युत चुंबकीय तरंगों में से किसने बताया भाई कि विजिबल वेव्स, इनका नाम विजिबल वेव्स है या दृश्य प्रकाश। भाई दिखने से तो बन गया दृश्य प्रकाश, दिख रही है दृश्य प्रकाश, इसकी कोई बड़ी बात नहीं है। पर इसमें सबसे बड़ी बात एक क्या कि इसके अंदर ये बताया कि जो ये प्रकाश है वो सात रंगों से मिलके बना है। हाँ, ये सात रंगों से मिलके बना है, सात रंगों से, सात रंगों से मिलकर बना है। ये बात किसने बताई, ध्यान रखना भाई, ये प्रश्न आया, आया हुआ है एग्जाम के अंदर। तो ये बात बताई आपके न्यूटन साहब ने। न्यूटन साहब ने आप ये बताई कि जो दृश्य प्रकाश है वो सात रंगों से मिलकर बना है, ये बताया न्यूटन ने। किसने बताया? ये न्यूटन ने बताया, ध्यान रखना। ये किसने बताया? ये न्यूटन ने बताया, इस चीज़ को ध्यान रखना। इससे आगे चलते हैं, इससे आगे चलते हैं और नेक्स्ट है आपका नंबर नेक्स्ट, नंबर नेक्स्ट है आपका पराबैंगनी, पराबैंगनी तरंगें, अल्ट्रावायलेट वेव्स। अल्ट्रावायलेट वेव्स का क्या काम है? देखो अल्ट्रावायलेट वेव्स आपने देखा होगा, जब आप अपने घर में पानी के लिए, पानी को प्योर करने के लिए घर देखा होगा आपने, आप आरओ लगवाएं, आरओ लगवाएं कि भाई पानी किसी के यहाँ सुविधा, अच्छी सुविधा नहीं है पानी पीने की, तो वो क्या करते हैं अपने घरों में आरओ लगवाते हैं। आपने कभी देखा आरओ पर लिखा हुआ है यूवीज, देखा आपने कभी? वो क्या है? वो पानी को प्योरिफिकेशन करने के लिए यूज होता है, यानी कि पानी का प्योरिफिकेशन है। जो प्योरिफिकेशन जो होता है पानी का, वाटर का, यानी कि पानी का शुद्धिकरण, पानी के शुद्धिकरण में, शुद्धिकरण में, पानी के शुद्धिकरण में इसका इस्तेमाल होता है। इस यही इसका एकमात्र ज़्यादा और तो कुछ है नहीं, पर पराबैंगनी किरणों से भाई हमको हानियाँ काफ़ी हैं, ये ध्यान रखना। जो अल्ट्रावायलेट सबसे बड़ा तो क्या है, इससे स्किन कैंसर, ठीक है, त्वचा कैंसर जो होता है, त्वचा, हमारी त्वचा को तो बहुत ज़्यादा ये नुकसान पहुंचाती है और त्वचा कैंसर होने का खतरा रहता है। वो तो आप भाई गनीमत मानिए हमारे ओजोन लेयर का, जो हमको बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन देती है, इससे हमारे लिए बहुत लाभकारी है ओजोन लेयर। ओजोन लेयर ही जो ओजोन परत है ना, जो ओजोन परत है वही ओजोन परत ही हमको क्या करती है, इससे बचाती है। ओजोन परत ही क्या है, ये हमको किससे बचाती है मेरे भाई, ये किससे बचा बचाती है, पराबैंगनी किरणों से बचाती है। अब ये आप कहोगे ओजोन लेयर है कहाँ, तो ओजोन लेयर जो है हमारे जो वायुमंडल है, यानी कि आपने पढ़ा होगा खूब अच्छे तरीके से कि हमारे जो पूरा वायुमंडल है इसकी जो लेयर है वो फोर लेयर है इसमें, है नहीं। सबसे नीचे क्षोभ मंडल होता है, फिर आपका समताप होता है, मध्य होता है, ऊपर से बाह्य होता है, पढ़ा होगा फिर ज्योग्राफी में सर ने पढ़ाया होगा। तो ये समताप मंडल का हिस्सा है आपका, स्ट्रेटोस्फीयर का हिस्सा है आपका ओजोन परत जो है, ओजोन परत वहाँ पाई जाती है और वहाँ से ये पराबैंगनी किरणों को नीचे आने से रोकती है, पराबैंगनी किरणों को नहीं आने देती, ठीक है। और इसका मेन का इस एक चीज़ और आपने देखा होगा कि आपने सुना होगा कि जो ओजोन लेयर है उसमें छेद हो गया है, छिद्र हो गया है, उसमें होल हो गया है। होल होने का मतलब है जो आपकी ओजोन लेयर है उसकी जो मोटाई है उसमें कमी आई है। छेद का मतलब आर पार छेद नहीं हो गया उसमें, छेद यदि आर पार हो जाएगा तो सर यहाँ तो बहुत ज़्यादा रेडिएशन हो जाएगा पराबैंगनी किरणों का, तो बहुत ज़्यादा कैंसर के रोगी होंगे। हम्म, हो रहा है ना क्लियर आपको? तो छेद होने का मतलब है कि जो ओजोन लेयर है उसकी मोटाई में कमी आ गई है, जो आ, पहले ज़्यादा मोटी थी वो कम हो गई है, तो इसी को होल कहा गया है। इसी को क्या गया है, कहा गया है, होल कहा गया है। उसमें उसकी मोटाई में जो कमी आई है किसकी, ओजोन परत की में जो मोटाई है उसकी, उसको नापते हैं डॉबसन से, ध्यान रखना डॉबसन। ओजोन परत की जो ओजोन परत है इसकी जो मोटाई को नापते हैं वो हम डॉबसन से नापते हैं, ध्यान रखना भाई, ठीक है ना ये। और पाई कहाँ जाती है ओजोन परत? समताप मंडल में, समताप मंडल स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है जी, इसमें पाई जाती है। यहाँ से ये पराबैंगनी किरणों को नीचे नहीं आने, आने देती। हम्म, ठीक है जी, हो रहा है ना क्लियर, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? अब समत आप कहोगे कि इसकी जो ओजोन परत है, ओजोन परत की मोटाई में कमी आ रही है, वो किस कारण से आ रही है? जैसे जैसे पृथ्वी पर हमारे पर हमारे वायुमंडल में जैसे जैसे सी ओ टू की मात्रा बढ़ रही है, सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है, तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से ओजोन लेयर पर फर्क पड़ रहा है। ओजोन लेयर की जो मोटाई में कमी आ रही है, सबसे कारण, सबसे मेन कारण आपके सी ओ टू का बढ़ना है। ठीक है, दिन पे दिन जैसे सी ओ टू बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी ओजोन लेयर में क्या, ओजोन लेयर को क्षति होगी। ठीक है, मेन कारण यही है इसका। ठीक है, वैसे ही जो इसका जो ब्रॉड पार्ट है, आप अच्छे तरीके से स्टडी करोगे, वो ज्योग्राफी में करोगे, सर कराएंगे आपको। ठीक है, ओके, चलिए आगे चलते हैं। और यदि आपसे, यदि आपसे कहता है भाई, नोट करते रहो, हैंड टू हैंड नोट कीजिए, यदि आपसे कहता है कि भाई इसको जो पराबैंगनी किरणें हैं इसको कौन लेके आया, मतलब इसके बारे में किसने बताया कि भाई पराबैंगनी किरणें भी हैं, इस दुनिया में पराबैंगनी किरणें भी हैं, तो ये बताया आपको रिटर ने। रिटर नाम है Ritter, R I double T E R, Ritter, Ritter English में भी रिटर ही है, हिंदी में भी रिटर ही है इसका। ठीक है, रिटर ध्यान रखना। रिटर नाम के एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने इनकी खोज की थी पराबैंगनी तरंगों की। ठीक है, अल्ट्रावायलेट वेव्स की खोज किसने की थी? रिटर नाम के एक वैज्ञानिक थे, ध्यान रखना मेरे भाई। ठीक है, अरे हो रहा है ना क्लियर भाई, समझ में आ रहा है ना सभी के, अच्छा लग रहा है ना सभी को? अरे मज़ा आ रहा पढ़ के नहीं आ रहा भाई? हम्म, आ रहा है ना मज़ा? चले आगे। और अब बात करते हैं हम इससे नेक्स्ट एक्सरेज की। किसकी बात करते हैं? एक्सरेज। चलिए भाई एक्सरेज की बात करते हैं और खूब अच्छे से जानते हैं आप एक्सरेज के यूजेस तो। हम्म, जानते नहीं जानते हैं? किसी की हड्डी टूट जाए तुरंत कहाँ जाओगे आप? भैया एक्सरा करा लो इसका, पहले एक्सरा करा लो। इसका मतलब क्या हुआ? हाँ, इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारे शरीर है, शरीर की आंतरिक भागों की क्या, आंतरिक भागों की क्या एक इमेज लेने में इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, हड्डी, हड्डी जो हमारे बॉडी के अंदर हड्डी है कहीं से क्रैक हुई है नहीं हुई है, इस विषय में बताने के लिए क्या काम करते हैं, कौन काम करता है भाई? एक्सरे ही काम करते हैं। या मान लीजिए कोई पदार्थ है, उस पदार्थ की जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है, जो आणविक संरचना है उसकी, उसका पता लगाने के लिए भी किसका यूज़ करते हैं हम? एक्सरे का यूज़ करते हैं। लिख लो भाई, बोल तो रहा हूँ मैं, ठीक है, लिख लीजिए भाई। एक्सरा है यानी कि टूटी हुई हड्डी का पता लगाने के लिए, और किसी पदार्थ की मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर यानी कि आणविक संरचना पता करने के लिए, ठीक है, आंतरिक भावों का पता करने के लिए इसी को एक्सरेज का यूज़ किया जाता है। ठीक है, और ये आपसे पूछने लगे इसकी खोज किसने की भाई, यानी जो विद्युत चुंबकीय तरंग हैं इनका जो अस्तित्व कौन लेके आया, मतलब सबसे पहले किसने यूज इन तरंगों का जो नाम थे वो एक्सरे रखा। हाँ, ये एक्सरे भी इसके अंदर है, विद्युत चुंबकीय तरंगों में है। तो भाई ध्यान रखना, विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में बताया, यूज लिख लिए सभी ने भाई, अरे सभी यूज लिख लिया नहीं लिखी भाई? लिख लिया ना? हाँ। अब यदि इसके हम खोज की बात करें तो ये की थी रोंजन, एक रोंजन महोदय थे जिन्होंने इसकी खोज की। किसकी? एक्सरेज की, रोंजन, ठीक है। इंग्लिश में भी नाम इसका रोंजन ही है, हिंदी में भी इसको रोंजन ही कहेंगे, नाम है भाई, ठीक है। हिंदी इंग्लिश से मतलब नहीं है, नाम है, नाम तो हिंदी में भी वही होगा, इंग्लिश में भी वही होगा, ठीक है। हो रहा है ना क्लियर भाई? यूजेस बता दिए इसके मैंने आपको, और इसकी खोज किसने की मैंने यही बता दिया, रोंजन। एक बात ध्यान रखना, यहाँ से मैं आपको बता दूं, जो रोंजन साहब थे ना, ये एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिनको सबसे पहला नोबेल मिला था फिजिक्स के लिए। मतलब फि-, मतलब फिजिक्स में पहला नोबेल ही इनको दिया गया था, उससे पहले कभी फिजिक्स में किसी को नोबेल नहीं मिला। तो ध्यान रखना, फिजिक्स यानी कि भौतिक शास्त्र में, फिजिक्स में सबसे पहला नोबेल जो मिला था वो इनको मिला था, हाँ, रोंजन महोदय को एक्सरेज के लिए पहला नोबेल, भौतिक का यानी फिजिक्स का पहला नोबेल, फिजिक्स का पहला नोबेल, जो पहला नोबेल किसको मिला था? रोंजन महोदय को मिला था एक्सरेज के लिए। भाई ये चीज़ नोट कर लेना, सारी चीज़ें आपको बिल्कुल चुन चुन के पढ़ाई जा रही हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक एक चीज़ आपको चुन चुन के पढ़ाई जा रही है। हम्म, हो गया ना नोट भाई सभी को? लास्ट, जो लास्ट क्लास में मैंने बताया था ना, उसी से आगे चले हुए हैं हम। इनके बारे में पूरा बता दिया था मैंने आपको, जितने भी आपकी विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, बस केवल यूजेस रह गए थे। तो यूजेस के साथ मैंने इनकी जो, आ, खोज की है, किस किसने किसकी खोज की है, वो सब करा दिए मैंने आपको, ठीक है। चलिए जी, हमारा लास्ट है, लास्ट हो गया gamma rays. Hmm, last gamma rays, last gamma rays, gamma rays के बारे में बात करते हैं। चलिए भाई गामा रेज की बात करते हैं। गामा किरणें, इसका यूज़ भाई एकमात्र यूज है और एग्जाम पूछ जाए, पूछा भी बहुत जाता है, कैंसर उपचार में। जो अब कैंसर होता है, कैंसर के उपचार में इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है जी। कैंसर उपचार में इसका इस्तेमाल करते हैं। हम्म, कैंसर उपचार में इसका यूज़ किया जाता है, पहली बात ये ध्यान रखना, ठीक है। और तो कोई खास इसका यूज़ नहीं है और कोई यूज़, अ, एग्जाम में आता भी नहीं है इसमें से यूज़ कोई इस तरीके का, ठीक है। पर ये ध्यान रखना कि इसकी खोज किसने की, हाँ, इसकी जो खोज की थी पॉल पॉल विलार्ड और साथ ही साथ हेनरी वैकरल, हेनरी, हेनरी वैकरल, ठीक है। ये दो नाम याद रखना, कहीं ऑप्शन में आपको इन दोनों में से मिल जाए कि भाई गामा किरणों की खोज किसने की, तो पॉल विलार्ड, ठीक है, पॉल विलार्ड आ जाए या हेनरी वैकरल, ये दोनों ही इसके खोज करता थे भाई। हम्म, यूज़ क्या है इसका, यूज़ क्या है इसका, यूज़ है कैंसर उपचार में। देखो फटाफट फटाफट छोड़, जो मुख्य मुख्य यूज़ है वो सुन लो एक बार और से। सबसे पहले हमारी रेडियो वेव्स थी, उसका हम दूरसंचार में यूज़ करते हैं, सिग्नल्स वगैरह के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, रेडियो वेव्स का। सेकंड मैंने माइक्रोवेव बताया, माइक्रोवेव का यूज़ जो करते हैं किस में करते हैं भाई, माइक्रोवेव का यूज़ किस में करते हैं बताइए? हम माइक्रोवेव ओवन में खाने को गर्म करने में करते हैं, वाईफाई में करते हैं, ब्लूटूथ में करते हैं, जो मोबाइल कनेक्टिविटी करते हैं हम, ठीक है ना, ब्लूटूथ से या वाईफाई से हम जो नेटवर्क कनेक्ट करते हैं वो भी हमारा उसमें कौन से यूज़ करते हैं हम, माइक्रोवेव से करते हैं। देन हमारे इंफ्रारेड थी, अवरक्त तरंगें। अवरक्त तरंगें मैंने क्या बताया आपको बताओ, मोबाइल, ठीक है, मोबाइल जो रिमो मोबाइल नहीं सॉरी टीवी रिमोट जो होता है उसमें अवरक्त तरंगें। एक बात और सुनो, हाँ, अवरक्त तरंगों का एक यूज़र बता दूं, जैसे कि अब बाहर आप धूप धूप निकली हुई है, आप घर से बाहर निकले, धूप आप करें भाई धूप तो बहुत तेज़ है, जो तेज़ी होती है धूप कहते हैं धूप तेज़ है, धूप की तेज़ी जो है वो तेज़ी में, वो तेज़ी किस कारण है, जो तपन जो होती है वो किस कारण है, वो अवरक्त किरणों के ही कारण है वो तपन, समझ रहे हो ना। आपको पसीना आ रहा है, पसीना किस कारण आ रहा है आपको, पसीना आ रहे कारण अवरक्त किरणें हैं, ध्यान रखना, ठीक है। जो थर्मल यानी कि ऊष्मीय, ऊष्मीय तरंगे भी कहा जाता है इनको, जो ऊष्म आ जाए ना एग्जाम में कि निम्न में से कौन से ऊष्मीय तरंगे हैं, तो अवरक्त तरंगे जो हैं वो ऊष्मीय तरंगे हैं, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए इससे आगे चलते हैं। और इसके बाद मैंने आपको बताया था विजिबल दृश्य, दृश्य में मैंने आपको बताया था दृश्य प्रकाश के जो यूज़ हैं, दृश्य प्रकाश के यूज़ में सबसे पहले तो देखने में यूज़ करते हैं इसका हम, और जो मेन मेन इसके यूज़ आते हैं वही बता रहा हूँ मैं आपको कि बाकी तो आप वो किसी बुक्स वगैरह देख सकते हैं, काफ़ी सारे यूज़ इसके मिल सकते हैं, पर जहाँ से क्वेश्चन बनेगा वही मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ। फालतू की चीज़ों पे हमें ना तो क्या नाम है डिस्कस करना है, क्योंकि एग्जाम भी हमारे बहुत नज़दीक हैं, इसलिए स्पीड से चलो थोड़ा सा, ठीक है। तो दृश्य प्रकाश की बात कर रहे थे, प्रकाश संश्लेषण में इसका यूज़ करते हैं, मैंने बताया आपको, क्योंकि जो प्रकाश की उपस्थिति में ही जो प्रकाश होता है उसके उपस्थिति में ही क्या होता है, पेड़ पौधे अपना खाना बनाते हैं, ठीक है, विजिबल।
वेव्स की उपस्थिति में ही होता होता है सब कुछ ये। नेक्स्ट बात करते हैं हम, इसके बाद नेक्स्ट है आपका अवरक पराबैंगनी। पराबैंगनी तरंगे यानी कि अल्ट्रावायलेट। अल्ट्रावायलेट के बारे में मैंने क्या बताया था आपको, ये वाटर प्योरीफिकेशन में यूज होता है। हम्म वाटर प्योरीफिकेशन में। देन मैंने आपको बताया एक्सरेज, भाई आप कोई क्रैक क्रैक बोन जो है हड्डी के टूटने पर या अंदर आपके कोई आ, कोई फॉल्ट है ओवरऑल आप एक्सरा कराने के लिए भेज देता डॉक्टर, ठीक है, उसमें यूज होता है। और या फिर आपकी क्या नाम मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर होते हैं, आणविक संरचना में यूज करते हैं। लास्ट में हमारा था वो गामा था, गामा में आपको बताया कैंसर के उपचार में यूज करते हैं इसका, ठीक है, ओके। सारे मैंने जितने भी यूजेस हैं सबको लिखवा दिया है, फिर एक बार और रिवीजन करा दिया सबका, और ढंग से याद कर लेना इनको, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं सारे। मैंने आपको किसका किस तरंग की यानी कि किस वेव की किसने खोज की ये भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया है, समझा दिया है, ठीक है। तो अब यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आए तो आपके ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके हाथ से क्वेश्चन निकल जाए, बिल्कुल निकलना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से आपको पढ़ाया जा रहा है यदि उस तरीके से आप मेहनत करेंगे तो क्वेश्चन बाहर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। आपके हाथ से, हमारे से तो बाहर नहीं होने वाला, जो हम पढ़ा रहे हैं उसी में से आपका एग्जाम आने वाला है, बिल्कुल चिंता ना करें आप। बट आप ये है कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। चलो तो कुछ क्वेश्चन लगा के देखते हैं, कुछ क्वेश्चन आपसे पूछते हैं और कुछ क्वेश्चन लगाते हैं, ठीक है। चार से क्वेश्चन देखते हैं लगा के, आप कैसे आंसर देते हैं इसके, ठीक है जी। चलें कुछ क्वेश्चन लगाते हैं। चलिए जी, अब क्वेश्चन यहाँ से कैसे कैसे बनते हैं, देखो क्वेश्चन दिखाता हूं मैं आपको कैसे क्वेश्चन बनते हैं। जैसा आपके सामने क्वेश्चन आ जाए कोई, पहला, टीवी रिमोट में रिमोट में उपयोग होने वाली तरंग हैं। आपके सामने ऑप्शन होगा रेडियो, रेडियो तरंग। दूसरा ऑप्शन होगा आपके सामने सूक्ष्म तरंग, माइक्रो, ठीक है। तीसरा होगा आपके सामने अवरक्त, और चौथा होगा आपके सामने पराबैंगनी।
देखिए ये प्रश्न आपके सामने एग्जाम में आता है तो आप इसका आंसर कौन सा ठीक करोगे बताइए। आपके सामने यदि इस तरह का प्रश्न आता है तो आप किस ऑप्शन को सही करेंगे? हम्म, इसका आंसर क्या होगा, क्या होगी बताइए। जी गुड, सही आंसर आ रहा है भाई इसका, वेरी गुड। काफ़ी बच्चे इसका सही आंसर दे रहे हैं, बहुत सुंदर भाई, बहुत सुंदर। क्या होगा टीवी रिमोट के लिए? इंफ्रारेड यानी कि अवरक्त, अवरक्त तरंगें, अवरक्त तरंगें, इसका क्या होगा? सही आंसर होगा। अवरक्त तरंगों का ही इस्तेमाल करते हैं हम टीवी रिमोट में, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें, ठीक है। देखिए निम्न में से, निम्न में से किन, निम्न में से किन तरंगों की चाल थ्री मल्टीप्लाई टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड है? निम्न में से किन तरंगों की चाल थ्री मल्टीप्लाई बाई टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड है? ये क्वेश्चन आपके सामने आ जाए तो आप, और आपके सामने ऑप्शन है, ऑप्शन है एक्सरे, सेकंड, सेकंड है विजिबल एंड दृश्य प्रकाश, दृश्य प्रकाश जो प्रकाश है आपका, नंबर थर्ड पराबैंगनी, पराबैंगनी, ठीक है, और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपरोक्त सभी, ठीक है, सभी ऑप्शन, उपरोक्त सभी, यानी सभी में ये, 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 हाँ, यानी कि निम्न में से किन, आ, किन तरंगों की चाल जो है वो तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड है। इस तरह का प्रश्न आपके सामने एग्जाम में आए तो आप किस पर टिक करेंगे, किसको, किसको क्या नाम सही बताएंगे, एक्सरेज, दृश्य प्रकाश, पराबैंगनी या सभी? बताइए जल्दी से बताइए भाई सभी। जी बिल्कुल, जो बच्चे इसका ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल राइट, राइट, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको कुछ बच्चे बता रहे हैं दृश्य प्रकाश, प्रकाश की चाल। देखो प्रकाश की चाल सही है आपकी बात कि तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड होती है, पर यह भी तो वही ध्यान रखिए प्रकाश कैसी चाल है, प्रकाश प्रकाश कैसी तरंगें हैं। प्रकाश जो विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं, और मैंने कहा था विद्युत चुंबकीय तरंगें जो होती हैं वो तीन गुणा दस की पावर आठ की चाल से ही चलती हैं। तो मुझे एक बात बताओ, विद्युत चुंबकीय तरंगें तो सभी हैं ना, ये ये भी विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं, ये विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं, तो सभी जो होंगी वो तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड की चाल से ही चलेंगी। बहुत बढ़िया भाई, जो बच्चे इसका डी ऑप्शन लगा रहे हैं, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर भाई, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। और देखिए भाई, लिखें निम्न में से, निम्न में से किन तरंगों का, किन तरंगों का तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक है, सर्वाधिक है, यानी सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किन तरंगों की है। हाँ, जिसने पिछली क्लास को ध्यान से देखा होगा, ध्यान से पढ़ा होगा, तो वो तुरंत बताएगा कौन सी है। देखो जल्दी फटाफट से आ जाइए भाई। पहला ऑप्शन आपके सामने सूक्ष्म तरंगें, माइक्रोवेव। नेक्स्ट पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट, पराबैंगनी तरंगें। नेक्स्ट, नेक्स्ट ऑप्शन इसका ऑप्शन थ्री, ये ऑप्शन टू एक्सरे, और फोर्थ ऑप्शन इसका लिख लीजिए आप गामा रे। ठीक, ये ऑप्शन आपके सामने है। बताइए निम्न में से किन तरंगों की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक है? निम्न में से किन तरंगों की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक है, सबसे अधिक है, सबसे ज़्यादा है? हम्म तो आप तुरंत बताएंगे। कल जो मैंने पढ़ाया था, यदि कल वाली इमेज आपके दिमाग में है तो आप तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा कि भाई सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य है, तो कल सर ने बताया था जो सबसे ऊपर उसकी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक। तो सबसे ऊपर क्या था कल बताइए? हाँ, कल भी सबसे ऊपर था, वो आज भी सबसे ऊपर होगा, आपने नोट किया अच्छे से तो ठीक है। इमेज तो आपके दिमाग में बन बन जानी चाहिए। सबसे पहले था, सबसे ऊपर क्या था बताइए? रेडियो वेव्स थी। रेडियो वेव के बाद रेडियो वेव क्या इसमें है? नहीं, इसमें रेडियो वेव्स है ही नहीं। नेक्स्ट सूक्ष्म तरंगें, नंबर दो पर क्या थी? माइक्रोवेव, सूक्ष्म तरंगें क्या है इसमें? यस बिल्कुल है भाई।
तो सूक्ष्म तरंगें ही इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। सूक्ष्म तरंगें इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। यानी सूक्ष्म तरंगों की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगी, सबसे अधिक होगी, ठीक है, सबसे अधिक होगी, ठीक है, हो गया ना क्लियर भाई। अब मैं आपसे तरंग दैर्ध्य की जगह लिख दूं यदि क्या, गामा, भाई सॉरी गामा नहीं, आ, आ, आवृत्ति यदि लिख दूं, फ्रीक्वेंसी सर्वाधिक है तो फ्रीक्वेंसी नीचे सर्वाधिक थी तो वेवलेंथ सबसे ऊपर, फ्रीक्वेंसी नीचे वेवलेंथ ऊपर, तो सबसे नीचे फ्रीक्वेंसी यानी सर्वाधिक फ्रीक्वेंसी सबसे नीचे, सबसे नीचे क्या थी, गामा, ठीक है, गामा रेज की फ्रीक्वेंसी सबसे अधिक होगी। और सबसे कम फ्रीक्वेंसी किसकी होगी इसमें, सबसे कम फ्रीक्वेंसी आपकी सूक्ष्म तरंगों की, रेडियो तो है ही नहीं इसमें, तो सूक्ष्म तरंगों की, ठीक है, हो रहा ना क्लियर सभी को भाई। हाँ, क्वेश्चन नेक्स्ट देखिए आप, क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से कैंसर उपचार, कैंसर उपचार, कैंसर उपचार के लिए उपयोगी है, कैंसर उपचार के लिए उपयोगी है, ये प्रश्न आपके एग्जाम में आ जाए तो कैंसर उपचार के लिए कौन सी तरंगें उपयोगी हैं भाई? आपके सामने ऑप्शन देखिए ये रही। पहला ऑप्शन आपके सामने, पहला ऑप्शन है आपके सामने भाई पराबैंगनी किरणें, पराबैंगनी किरणें। Next number two X, X किरणें यानी कि एक्स रेज, एक ही बात है, एक्स किरणें कर लो, एक्स रेज लिख दो। तीसरा ऑप्शन गामा रेज, ठीक है, गामा रेज। और आपका जो फोर्थ ऑप्शन है उसे लिख लीजिए आप इंफ्रारेड यानी कि अवरक्त, अवरक्त तरंगें, ठीक है, ये यानी पराबैंगनी किरणें यानी पराबैंगनी तरंगे भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, तरंग लिख लो, एक ही बात है, ठीक है, किरणों में ही तरंग है, ठीक है, तरंगे। तो कैंसर उपचार में मैंने किसका बताया था बताओ, कैंसर के उपचार में किन तरंगों का इस्तेमाल करते हैं, बताइए जल्दी फटाफट से भाई। हाँ, कैंसर तरंगों में, कैंसर के लिए किन तरंगों का इस्तेमाल करते हैं, मैंने कहा था आपसे, ध्यान करो, गामा। बहुत बढ़िया भाई, बच्चे सही, बच्चे लगभग इसका आंसर सही दे रहे हैं, बहुत बहुत सुंदर भाई, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बढ़िया बढ़िया, गुड गुड, ठीक है। तो देखो देखो साथियों, जैसा क्वेश्चन मैंने आपको सामने लेकर आया हूं, ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन आपने आसान, बहुत ही इजी वे में सॉल्व किए होंगे, ठीक है। क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी यहीं से बनेंगे, कोई भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आने, आने वाले हैं। सारे क्वेश्चन जो आप पढ़ते हैं, जो आप सिलेबस कवर अप करते हैं, उसी में से क्वेश्चन बनते हैं। बस समस्या ये है कि हम चीज़ों को ध्यान से नहीं पढ़ते। हाँ, जब हम ध्यान से पढ़ते हैं, जिन बच्चों ने मेरी क्लास को ध्यान से नहीं पढ़ा होगा तो वो तो इन क्वेश्चन को भी नहीं कर पाए होंगे, नहीं कर पाए होंगे, ठीक है। कुछ बच्चों ने आंसर भी गलत दिया था, वही बच्चे गलत दे रहे हैं आंसर जो बच्चों, जिन बच्चों ने मेरी क्लास को ध्यान से नहीं किया होगा, ठीक है। तो ये चैप्टर फिनिश हुआ आज, ये चैप्टर फिनिश हुआ, और नेक्स्ट चैप्टर आपके लिए लेके आएंगे। एक ज़बरदस्त चैप्टर होगा, फर्स्ट क्लास चैप्टर होगा, टॉप का, टॉप क्लास कंटेंट के साथ होगा भाई। हम्म, ये चैप्टर करते हैं हम जिसके, जिसमें हम जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होती हैं ना, मूल भौतिक राशियाँ, मूल राशियाँ, मूल मात्रक, व्युत्पन्न मात्रक, कहाँ से, किसका मात्रक क्या है, ये सब के बारे में हम अपनी नेक्स्ट क्लास में बात करते हैं आपसे। एग्जाम पूछ लेता है कि एम्पियर किसका मात्रक है, निम्न में से कौन सी मूल राशि है, निम्न में, निम्न में से कौन मूल मात्रक है, ठीक है ना, है या नहीं भाई। फंडामेंटल यूनिट्स, फंडामेंटल क्वांटिटीज़, ये पूछता है एग्जाम के अंदर। तो जो आपको पता ही नहीं है कौन से फंडामेंटल क्वांटिटीज़ होती हैं, तो नेक्स्ट क्लास के बाद सारा डाउट क्लियर आपका। एक बेहतरीन लाजवाब क्लास आपके सामने आएगी नेक्स्ट क्लास, ओके। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, ध्यान रखें और मेहनत करते रहें। थैंक यू सो मच भाई सभी को।